गुड मॉर्निंग डियर श्टुडेंट्स वेलकम बैग तोड़े वी आपको सारी यूनिट के बाएं में बताएंगे लेकिन आज हम आप लोग को थोड़ी यूनिट बताएंगे मालब सम यूनिट्स डिसकस करेंगे वो कौन सी है बेटा वो ये वाली यूनिट्स है जिनमें आप लोग के बीच आज डिसकस करेंगे तो आप लोगों को ठीक है जो इंपॉर्टेंट्स है जो हमाई द्रैनिक जीवन मज़िया में यूज होता है जैसा कि आप लोग कहीं घूमने जाते हैं तो आप अपने फ्रेंड से या डिलेटिव से बताते हैं मैं इतने किलोमेटर घूमकर या ठीक है मेरे भारको की लेंध्र यानि यहसरे इतनी है 170 cm यह 172 cm या फिर आप अधर भी बोलते है कि हमारे भारको की लेंध्र ठीक है तो इस तạoी के का आप लोग के साहने हम डिसकस करते हैं फिक ए treaty हैं फिन्स आप आफ अप वार ile यूर्म स्वाशच करते हैं फ उन सेंटीमेटर को हम शॉट में 1cm भी बोलते हैं ठीक है 1cm यह नहीं chair minister वालावापा यह सेंटीमेटर वाला cm है ठीक है तो 1cm अचत्वां कितना होता है 10 mm कितना 10 mm इतना सभी लोग को समझ में आ रहा है 10 mm, 1 cm equal to 10 mm, ठीक है, अब next हमें दिया गया है, 1 cm, यानि 1 dm, ठीक है, 1 dm कितना होता है, हम इसको बोल सकते हैं, 100 mm भी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, 100 mm भी बोल सकते हैं, और इसको हम 10 cm भी बोल सकते हैं, इतना सभी लोग को समझ में आ गया है, very good, ठीक है, अब 3rd point के चलते हैं थर्ड पॉइंट में क्या बोला जाए थर्ड पॉइंट में हमें ये बोला जा रहा है वन मीटर इक्वल टू कितना होता है वन मीटर इक्वल टू हम सब देख रहे हैं वीडियो में क्या होता है 1000 mm, क्या बोलते हैं, 1000 mm भी बोल सकते हैं, ठीक है, इतना सभी लोगों को समझ में आ रहा है, very good, ठीक है, और हम इसको क्या बोल सकते हैं, 1 meter को हम क्या बोल सकते हैं, 10 dashi meter, क्या बोल सकते हैं, 10 dashi meter बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, इतना सभी लोगों को समझ में आ ग आपको दिया गया है ठीक, नेष्ट आपको दिया गया है, नेष्ट दिया गया 1 haktometer, क्या दिया अगया 1 haktometer, 1 haktometer equal to कितना होता है, आप लोग देखे हैं, स्क्रीन पर कितना होता है, 10 dakarometer, кितना होता है, 10 dakarometer, very good, इतना सभी को समझ मेरा रहा है, very good, नेस्ट और लास्ट देखते हैं 1 km, very important है, 1 km बड़ाबर किया होता है, 1 km एक्वार होता है, 1000 m, क्या होता है, 1000 m, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, बेटा लोग, हम इसको बोल सकते हैं, 10 hectometres, क्या बोल सकते है, 10 hectometres, इतना सभी को आ गया, चाहे आप 1 km बोलिए ठीक है चाहे आप 1000 m बोलिए चाहे आप 10 hectometer बोलिए सब का एक ही मीन है ठीक है बस बोलने का तरीका अलग है आप km में unit को बता रहे हैं या फिर आप meter में या फिर आप hectometer में इतना सभी बच्चा लोग को समझ में आ रहा है वेरी गुड ओके सभी लोग को इतना समझ में आ गया है अच्छे से वेरी गुड ठीक है अब आप लोग ध्यान दीजिए नेस्ट भी ठीक बेटा लोग अब हम आगे देखते हैं स्क्वाइल में जैसा कि आप लोग के पापा लोग या दादा लोग प्लाट लेने जाते हैं तो आप से बोलते होंगे इतने स्क्वाइर फिट का प्लाट है अब इस्क्वाइर फिट की unit को हम define करते हैं ठीक है आप कि भी first of all हम लोग ध्यान देते हैं ठीक है देखिए अब पहला आप को दिया गया कैसे के कर दिया गए बर इस्कॉायर सेंटिमीटर रहा सैंटिमेटर सेंटिमीटर्स कार ले up इसको बोल सकते कितना होता है रभाब सुप्妳 ओश्पधा लन नाहीर मिलीं मीटर कितना होता है 100 mm होता है समझ में आ गया या फिर mm square भी बोल सकते हैं आप इतना सभी लोग को समझ में आ रहा है सभी लोगों को very good ठीक है आप लोग very intelligent है ठीक है अब next point हम देखते हैं next point में बोला गया है one square dc meter यानि dm square dm नहीं यह distinct magistrate वाला बैटा यह unit वाला यानि कि dm का full name क्या है देशी मीटर ठीक है one square dc meter equal to कितना होता है 100 square centimeter कितना होता है 100 square centimeter सभी लोग हमाई साथ याद करते चलें ठीक है next third point हमें दिया गया है third point हमें क्या दिया जा रहा है third point हमें दिया गया है one square meter one square meter equal to कितना होता है लोग आप ध्यान दिजिए one square meter ब्राभब होता है 100 square decimeter इतना सभी लोग को समझ में आ रहा है very good ठीक है you are very intelligent next इतना सभी को आ गया one square meter equal to कितना होता है hundred square meters okay next हम देखते है one square decimeter क्या देखते हैं ध्यान दिजिए one square decimeter one square decimeter को हम बोलते हैं one erg भी बोल सकते हैं क्या इसको हम क्या बोल सकते हैं ध्यान दिजिए one erg भी सकते हैं इतना सभी को आ गया one erg बोल सकते हैं ठीक है इतना सभी को आ रहा है समझ में और इसको हम क्या बोल सकते one square decimeter को one erg के साथ हम इसको यह भी बोल सकते हैं 100 square meter भी बोल सकते 100 square meter भी बोल सकते और इसको one erg भी बोल सकते हैं ठीक है इतना सभी को आ गया very good नेस्ट पॉइंट देखते हैं, नेस्ट पॉइंट में बोला जाए, 1 स्कॉार हेक्टो मीटर, क्या बोला गया है, 1 स्कॉार हेक्टो मीटर, 1 स्कॉार हेक्टो मीटर को 1 हेक्टर भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, 1 हेक्टर भी बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, और इसको हम 100 square देका मीटर भी बोलते हैं इतना सभी बच्चा लोग को समझ में आ रहा है very good next point हम देखते हैं और last point देखते हैं इसका square वाले में से ठीक है next और last में क्याख दिया गया one square one square one square kilometer यानि km square भी बोल सकते हैं इसको हम ठीक है one square kilometer केतना होता है 100 square hectometer कितना होता है 100 square hectometer सभी लोग को इतना समझ में आ रहा है very good सभी लोग intelligent है ठीक है इतना सभी को समझ में आ गया very good ठीक है चलिए बच्छा लोग अब next point देखते हैं next point हमारा लीटर में दिया गया है लीटर जैसा कि आप लोग दुड़ा के से दूद लेते हैं और मलब तेल भी लेते हैं आप जैसे कैलोसीन ओयल हो गया आपका या फिर आपका फार्चून हो गया यह सब लीटर में मिलते हैं केजी में है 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 चलिए बच्छा लोग हम लोग देखते हैं अब ध्यान देते हैं यहां पर वन सेंटी लिटर फ़ाइस पॉइंट क्या दिया गया है वन सेंटी लिटर वन सेंटी लिटर को हम सीयल भी बोलते हैं वन सीयल इक्वल टू होता है टेन मिली लिटर या टेन एमल इतना सभी को समझ में आ रहा है वैरी गुड ठीक है सभी लोग को इतना समझ में आ गया अब नेस्ट पॉइंट हम देखते हैं सेकंड पॉइंट बोलते हैं 100 ml भी बोलते हैं और इसको हम 10 सेंटी लीटर भी बोलते हैं इतना सभी बच्चा लोग को समझ में आ गया वैरी गुड ठीक है अब नेस्ट पॉइंट दिया गया 1 लीटर कितना दिया गया है 1 लीटर 1 लीटर इकल टू कितना होता है 1000 लीटर कितना होता है 1000 मिलीटर और इसको हम क्या बोलते हैं 10 लीटर क्या बोलते हैं 10 लीटर किसको 1 लीटर को सभी को समझ में आ रहा है है 메री गोड नेश्वॉइंट देखते हैंनेश्वॉइंट अमें दीया जा रहा है नेश्वॉण 920 वॉन डेकाल्ध में क्या दिया जा रहा है वन डेकाल्ध अिकोल कर्त टूंड होता है तेनली टर्स इतना सभी को हमने मिया रहा है Driving good and next point देखते हैं डिया आपको one hectolitよろover इसको SL ऻोल को हम मिपोलते हैं और इसको 100 Liter भी बोलते हैं किया बोलते हैं hl Поэтому 1Ph यह को सब्सक्राजरिक बांदी लितर हैं और इसको farm क्या बोलते हैं 10 DekalR okay बोलते हैं 1k0 level इतना सुभी लोग को समझ में आ रहा है विए गोड डिख अर लश्ट पॉइंट देखते हैं ten लीडेब कि ऐसंद हो तना betap 1000 लिटर रहा अच्छे से वैस इनलेटर और सबस्क्राइब को यहां को तरコ इस वीडियो में आज के लिए आप लोग के लिए इतना ही नेश्ट वीडियो में ठीक है आगे हम आप लोग को इसके questions solve करवाएंगे ठीक है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद हमाये चैनल को subscribe कर लिजिए बिल वाले आइकन पे क्लिक करके आल वाला option select करिए जिससे मेरे बनाए गए वीडियो यूटूब पर जब upload होंगे आपके पास सबसे पहले notification आ जाएगा ओके ठाइंक्यू